नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको एक बहुती जबर्दस उपाई के बारे मताने वाले हैं जिसे करने से आपके जीवन में आ रही सभी संकटों और परेशानियों से आपको मुक्ती मिल जाएगी और साथ ही आपके सभी मनुकामनाई भी पूरी हो जाएगी दोस्तो अगर अब तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हम हर रोज आपके लिए लाते रहते हैं ऐसे ही जवर्दस वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमई बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमई जीवन तो दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको जो उपाय बताने वाले हैं इस उपाय को आप बहुत ही ध्यान से सुने दोस्तो एक बात तो आप सभी मानते ही होंगे कि जब भी कभी हमारी कुंडली में कोई ग्रह अच्छा हो या बुरा हो उच का हो या नीच का हो पापी ग्रह हो या पुन्य का वे आपके जीवन में बहुत ही ज़्यादा प्रवाव दिखाता है खास कर से शनी, राहू और केतु अगर आपके कुंडली में अपना असर दिखाते हैं तो वे बहुत ही जवर्दस रूप से दिखाते हैं लेकिन दोस्तों, ये सभी जब अपना अच्छा परिणाम दिखाते हैं तब किसी को कोई समस्या नहीं होती है वे अपने जीवन को आराम से और सुखमरी तरीके से जीता रहता है लेकिन जब भी कभी कोई भी ग्रह है, खास कर से सनी, राहू केतु अपना जब दुकूपरबाब दिखाते हैं और मनुश्या को कष्ट देते हैं तब वे उसके उपाए के लिए मारा मारा फिरता है लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि ये ग्रह आपको कभी भी कष्ट क्यों देते हैं क्योंकि आपको ये ग्रह तभी कष्ट देंगे जब आपने अपने जीवन में कभी ना कभी जाने अन जाने कोई ना कोई गलतकार किया है, कोई कर्म आपने गलत किया है या कोई गलती की है, आपने किसी इर्षया वर्ष, किसी व्यक्ति का दिल दुखाया है या फिर कोई गलत कारिक कर बैठे हैं तभी आपको इस प्रकार के कर्मों का भोगना पड़ता है और एक व्यक्ति के कियेगे कर्मों का फल पूरे परिवार को भोगना पड़ता है जिस प्रकार से आपने सुना होगा कि एक बस में कोई पापी व्यक्ति बैठा था जिसकी बज़े से पूरी बस ह व्यक्ति बच जाते हैं। उसी प्रकार से एक व्यक्ति के दुवारा किये गलत कारे पूरे परिवार को भूगना पड़ता है उसका परिणाव। जब भी किसी अच्छे ग्रहनक चत्र का व्यक्ति एक जगह जब बैठा होता है तो सभी के जीवन को व्यतार देता है। वही अगर कोई बुरे ग्रहनक चत्र का व्यक्ति किसी के साथ जब बैठा होता है तो उसके जीवन को व्य बरबाद कर देता है। का साथ नहीं देते हैं, आपके कर्म अच्छे हैं, हो सकता है कि आप अच्छे कर्म करते हो, अच्छे व्यक्ति हो, अच्छे आच्रन के व्यक्ति हो, लेकिन फिर भी आपको कश्ट भोगना पड़ता है, क्योंकि हो सकता है कि आप जिसकी व्यक्ति की संगत में हैं, यानि कि ज जो व्यक्ति होगा उसे ग्रेनक्षेत्र आपका साथ देंगे और आपके ग्रेनक्षेत्रों का असर उस पर पड़ेगा और उसके अच्छे ग्रेनक्षेत्रों का असर आपके ऊपर पड़ेगा क्योंकि दोस्तों जब भी समय आपके साथ में आपकी प्रिख्षा लेता है तो वह बहुत ही बुरे तरीके से लेता है आप देखेंगे कि किसी भी एक तुछ सा मानव तुछ सा व्यक्ति जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा वह आपको आगर के नीचा दिखा है आप बात में देखते हैं सोच के पस्ताते हैं कि ये विक्ति भी मेरी बदनामी कर गया और मुझे पस्तावा दे गया क्योंकि दोस्तों वह अनुभोती उस इंसान की नहीं थी बलकि उसके ग्रह नक्षत्रों की थी उसके गलत ग्रह नक्षत्र आपके जीवन में आपको परिशान करने के लिए आए और आपको तंग करके चले गए और आपको जिन्दगी बर के लिए नीचा दिखा दिया क्योंकि दोस्तों समय बड़ा बलवान होता है जब समय अपनी फेर लेता है तो व्यक्ति के जीवन में अंधेरा ही अंधेरा होता है उसे कहां से आकर के वे संगत आपकी पती या पतनी की बच्चों की या फिर आपके परिवार, रिष्टेदार, दोस्त और पडोसियों की भी हो सकती है। अच्छे हैं जिनके ग्रेनक्षेतर भी अच्छे हैं दोस्तो अब तक आप समझ गए होंगे कि आपके जीवन में समस्या क्या है तो अब हम आपको बताते हैं समाधान यानि कि आज की वीडियो का उपाए दोस्तो आपको क्या करना है कि आपको एक छोटी कटोरी में थोड़े से जो लेकर के आपको अपने घर के उत्तरी दिशाम में जो घर का कोना है या फिर आपके कमरे का जो कोना है आपको उस कोने में उस जो को रख देना है और एक या दो दिन के बाद आपको इसमें से पांच दाने जो के निकाल लेने हैं अब पांच दाने जो के निकाल देने के और लपेटे हुए सिंदूर में उन जो के दानों को आप एक लाल रंग की या फिर पीले रंग की एक कागज की उड़िया में बांध करके अपने जेम में रखे और हमेशा ही रखा रहने दे अगर आप हमेशा नहीं रख सकते हैं तो आप उसे किसी भी जरूरी कारे पर जाते वक्त आप इसे अपनी जेम में अवस्या रखे आपके जितने भी बुरे ग्रेनक शत्र हैं वे आप से दूर हो जाएंगे साथ ही आपके जुसंगत में आने वाले ब्यक्ति हैं जिनके ग्रेनक शत्र आपके लिए अच्छे नहीं हैं तो इन ब्यक्ति के ग्रेनक शत्रों का प्रवाब भी आपके उपर नहीं पड़ेगा साथ ये साथ आपके जीवन की जितनी भी समझाएं हैं परिशानिया हैं वो हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जाए बजरंग बली